एक लड़का है जिसके अंदर दो डिजाइर्स है पहला कि मुझे आक्टर बनना है और दूसरा मुझे सेकंड हैंड कम्प्यूटर्स का काम करना है क्योंकि बच्पन से ही मुझे कम्प्यूटर्स में बहुत इंटरस्ट रहा हैं अब इन दोनों में से वो किसको चुनेगा फीलिंग्स हीरो गंडे में ज़्यादा बढ़िया हैं फीलिंग्स सेकंड हैंड कम्प्यूटर के काम में थोड़ी सी खराब हैं वो चला गया ओडिशन्स देने के लिए और वहां जाकर के क्या हुआ प्लैंक हो गया उसने क्या एक्स्पिरेंस किया फेलियर उसे समझ आ गया कि एक्टिंग मेरे लिए मैं ही है और उसने ठान लिया कि अब मैं सेकंड हैंड कम्प्यूटर का ही काम करोगा और अब वो जाजा करके जितने भी कबाड़ी हैं उन से सेकंड हैंड कम्प्यूटर करीद रहा हैं उसके घरवाल होने का तो तू कबाड़ी का गाम करना जाता हैं लेकिन उसने हार नहीं मानी तो अब क्या चांसिस हैं उसके सक्सेस्फुल होने के तो प्रोशने मानी और आप तक अबर रहा हैं तेरी जिंदकी का आखरी दिन हो उसमें कुछ ऐसा कर जिना होगा कुछ भी नहीं कि यह जानने के बावजूद भी कि मैं कल सुबह नहीं उतने वाला फिर भी आज रात को चैन से सो सबूँ यह जो मैं अभी कर रहा हूं इस काम को करने के लिए मैं अपनी कोई भी चीज गवाने को तयार हूं अगर फूरी दुनिया मुझे यह कहती है कि मेरी तो किस्मट ही खराब है है कि मेरि हाथ खी मिलकीरों म surreal कि कमी है तो क्यों मैं अपनी हाथ कि लखीरों को नहीं बदऄ है वो दिन दूर नहीं है जब आपके पास सब्सक्रा कुछ होगा लेकिन फिर भी अपना कुछ भी खोने का दढ़ नहीं होगा चाहे आपके रास्ते में एक मुश्किल आए या हदार आए कोई फरक नहीं पड़ता चाहे एक आजमी आकर आपको रोकने की कोशिश करें या एक लाख लोग आकर आपके सामने खड़े हो जाएं अरे आपको रोकना तो दूर किसी में इतना दबी नहीं होगा कि वह आपको हिला भी सके यू मिल भी आंस्टो अबार